बच्चों, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को इतिहास विषय का पहला चैप्टर हमारा अतीत, इसके बारे में बताऊंगा। अतीत यानी पास्ट, पीछे की बात, पीछे जो घटा, पीछे जो बातें हुई, उसका वर्णन हम लोग इतिहास में पढ़ते हैं। इतिहास का अगर हम देखें कि यह जो इतिहास शब्द है यह आया कहाँ से, अगर संस्कृत को हम आगे लेकर चलें तो इति ही आसीत, इति ही आसीत, यह जो था, what it was, what it was, वह जो था, पीछे की बात। अकबर था, बाबर था, महात्मा गांधी थे, चंद्रगुप्त मौर्य थे, ये पीछे की बातें हैं। अगर उनकी उनकी बार कहानियाँ या उनके बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो वह इतिहास है। यूनानी एक बहुत बड़े विद्वान थे, हेरोडोटस। इन्होंने सबसे पहले एक शब्द का प्रयोग किया था इतिहास के बारे में, वह था हिस्टोरिया। हिस्टोरिया का अर्थ होता है यूनान यूनानी भाषा में जानना, अर्थात किसी चीज़ के बारे में जानना हिस्टोरिया है, और इसी हिस्टोरिया से History शब्द बना है। क्योंकि आप देखते हैं, लिखते हैं हिस्टोरी और पढ़ते हैं History. अगर इसको थोड़ा हम पीछे चल के देखें, यह जो History है यह दो शब्दों से बना है, H I S plus S T O R Y, his story. हालांकि यूनानी शब्द से बना है हिस्टोरिया से, लेकिन हम समझने के लिए या आपको समझाने के लिए हम इसको इस तरह भी व्याख्या कर सकते हैं, his story, उसकी कहानी। और ये दो एस मिलकर एक एस हो गया, इसलिए यह लिखते हैं हिस्टोरी, पढ़ते हैं History, और इसमें हम अतीत की बातें इसके बारे में हम जानते हैं। फिर एक रोलापला करके यूनानी वैज्ञानिक हुए, इन्होंने कहा कि इतिहास जो होता है यह घटित होने की बातें जो होती हैं, जो पीछे घट गया है, अगर उसके बारे में हम जानते हैं तो वह इतिहास है। जो बातें घट चुकी हैं, आज जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं, मैं पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हैं, यह वर्तमान की बात है, लेकिन आज से 25-50 साल बाद यह एक इतिहास है कि अमुक तिथि को उस कक्षा में यह विषय पढ़ाया गया। यानी जो बातें घट जाएं वह बात आगे का इतिहास है। यानी हमारा भूतकाल जो है वह हमारा इतिहास है। अब सवाल यह उठता है कि यह इतिहास कब से पढ़ें। यह बहुत पेचीदा मामला है जिसको हम लोग आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। एक वैज्ञानिक और हुए थे, थ्यूसीडाइसस। यह इतिहासकार, ऐतिहासिक वैज्ञानिक थे थ्यूसीडाइसस। इन्होंने बताया, यह भी यूनानी थे, इन्होंने बताया कि जो बातें आपका घट रहा है या जो बातों को हम लोग जानते हैं पास्ट में, अगर उसको वैज्ञानिक ढंग से ढंग से उसको लिखा जाए, क्रमबद्ध इतिहास लिखा जाए, आज के बाद कल क्या हुआ, परसों क्या हुआ, हर सिलसिलेवार और उसका प्रमाण हो, तो वह हमारा इतिहास होता है। रेंके विभूर जो थे वे जर्मन थे, वैज्ञानिक इतिहासकार। इन्होंने वैज्ञानिक इतिहास पर जोर दिया। इनका कहना था कि सिर्फ सुनी सुनाई बात या कही हुई बात यह हमारा इतिहास नहीं हो सकता है। अगर कुछ इतिहास हम लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो उसका ठोस प्रमाण होना चाहिए। अगर हम कहते हैं कि अकबर भारत में मुगल काल के शासक थे, अगर हम कहते हैं कि अशोक महान थे, तो इसका प्रमाण होना चाहिए कि वे महान क्यों थे और वे भारत में शासन करते थे। सिर्फ कोई लिख दे या कोई कह दे कि वदंतियां नहीं हो सकती हैं इतिहास, वे कहानियां हो सकती हैं, लेकिन अगर वह जो कहानी उसके पीछे प्रमाण मौजूद है, उसके पीछे अगर उदाहरण मौजूद है, तो वह हमारा इतिहास की श्रेणी में आता है।
और इस इतिहास से हमको कई फ़ायदा भी होता है। पीछे की बातों को जानते हैं, वर्तमान में उसको अमल में लाते हैं, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, पीछे कौन सी गलतियां की गई जिसके चलते। अब जैसे हम छोटा सा उदाहरण बच्चों आपको बताएं, प्रथम विश्व युद्ध। हम प्रथम विश्व युद्ध अगर पढ़ते हैं तो उसके आधार पर हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि किन कारणों से युद्ध हुआ और उस वह युद्ध होने के बाद पूरे विश्व को कितनी क्षति उठानी पड़ी, कितने मानव मारे गए, कितने करोड़ का संपत्ति का नुकसान हुआ, कितने जहाज, कितने टैंक, कितने बंदूक, कितना गोला बारूद की बर्बादी हुई। तो अगर ऐसा हुआ तो हम आगे इसको न दोहराएं, अतः पीछे की बातों को जानकर हम वर्तमान में ऐसा कार्य करते हैं कि हमारा भविष्य सुरक्षित रहे। यानी इतिहास पढ़ने के बाद वह वर्तमान और भविष्य दोनों सुरक्षित होता है। अब इतिहास के बारे में एक चीज़ और जान लीजिए। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और इतिहास की जो घटनाएं होती हैं वह समाज के द्वारा ही और समाज में घटित होती हैं, क्योंकि इसके अंतर्गत हम राजनीतिक इतिहास, इसके अंतर्गत हम सामाजिक इतिहास, सांस्कृतिक इतिहास, धार्मिक इतिहास, यह सब पढ़ते हैं और यह सभी समाज में घटता है। इसीलिए इसको हम लोग सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत लाते हैं कि इतिहास जो है वह सामाजिक विज्ञान का एक विषय है। अब सवाल यह उठता है कि अगर यह सामाजिक विज्ञान का विषय है तो फिर यह जो इतिहास है यह कई खंडों में बटा हुआ है। अब जैसे एक समय ऐसा था जब मानव लिखना पढ़ना नहीं जानता था, लिपि का विकास नहीं हुआ था, उस समय का इतिहास या उसके पहले का इतिहास। एक वह समय था जब मानव ने लिखना पढ़ना शुरू किया है, यानी लिपि का विकास हुआ, उसके बाद का इतिहास। यानी अब इतिहास दो प्रकार के हुए। एक वह इतिहास जहाँ की लिखा हुआ सामग्री हमको मौजूद है, जैसे कि आजकल किताबों में आप पढ़ते हैं, हर चीज़ आपके किताब में लिखा हुआ है। और एक वह इतिहास जो किताबों में लिखा हुआ नहीं है। इसकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे। एक को हम लोग प्राग ऐतिहासिक काल कहेंगे। उस काल में जिस काल में लिपि का विकास नहीं हुआ था वह प्राग ऐतिहासिक काल की श्रेणी में आएगा, और जिस काल में इतिहास लिपि का विकास हो गया था उस काल को हम लोग ऐतिहासिक काल की श्रेणी में लाते हैं। तो ठीक है बच्चों, अब हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों ने अभी तक बच्चों जाना कि यूनानी शब्द रोलोपला हो या जर्मन शब्द ये सीटे हो, ये सब जो शब्द है यह सब इतिहास के लिए प्रयोग किया गया। या फिर हिस्टोरिया, आपको पता है, पीछे में मैंने बताया, आपके पुस्तक में भी लिखा हुआ है कि यूनानी इतिहासकार जो थे हेरोडोटस, उन्होंने सबसे पहले हिस्टोरिया शब्द का ईजाद किया था। उन्होंने प्रयोग किया था हिस्टोरिया, जिससे कि हम लोग हिस्ट्री कहते हैं इतिहास को। और वे जो थे कथात्मक शैली के जनक थे। उनका कहना था कि कथा के रूप में सिलसिलेवार ढंग से सब लिखा जाए। और उसके बाद थ्यूसीडाइसस एक इतिहासकार हुए, उन्होंने कहा कि नहीं, प्रबोधक शैली में होना चाहिए। यानी दो शैलियां विकसित हुई, कथात्मक शैली, प्रबोधक शैली। जो थे थ्यूसीडाइसस ये प्रबोधक शैली के पक्षधर थे, और जो हेरोडोटस थे ये कथात्मक शैली के प्रबोधक समर्थक थे। उसी समय जर्मन के और दो इतिहासकार हुए थे, रेंके बिभूर। इन लोगों ने वैज्ञानिक शैली के बारे में बताया कि वैज्ञानिक शैली होनी चाहिए, यानी हर चीज़ का प्रमाण होना चाहिए। इसको हम लोगों ने जाना। इसका मतलब यह हुआ कि पीछे की बातों को, रीति को, रिवाज को, धर्म को, जाति, संस्कार, राजतंत्र, अर्थव्यवस्था, नृत्य, गान, यानी सांस्कृतिक, आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक, इन सभी घटनाओं का अगर सिलसिलेवार कहीं पर वर्णन किया जाए तो वह इतिहास है। और हम लोग इसी को इतिहास में पढ़ते हैं। इससे हमारा मानसिक विकास होता है, बौद्धिक विकास होता है, हमारे अंदर तर्क करने की क्षमता बढ़ती है, शक्ति बढ़ती है, और हम समझ पाते हैं कि उन्होंने क्या गलत किया, उन्होंने क्या सही किया। हम समझ पाते हैं कि आग के आविष्कार से सभ्यता कहाँ से कहाँ पहुँच गई। हम समझ पाते हैं इतिहास पढ़ने से कि जब तक चक्के का आविष्कार नहीं हुआ था, पहिए का आविष्कार नहीं हुआ था, हम जड़ थे, और जैसे ही पहिया का आविष्कार हुआ हमें गति आ गई और हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने लगे। हम इतिहास को पढ़कर समझ सके कि, कि पहले खेती कैसे होती थी, किस प्रकार पहले वे आदि मानव थे, फिर वे लोग जंगलों के पेड़ पौधे खाते पीते थे, पत्ता लपेटते थे, फिर कैसे उन लोगों ने वस्त्र पहनना शुरू किया, कैसे उन लोगों ने जंगल काट कर खेती करना शुरू किया, कृषि का विकास हुआ, फिर किस प्रकार चक्का और आग के चलते वे लोग और सभ्य हुए, सभ्यता विकसित हुई। और यही इतिहास पढ़कर हम जान पाते हैं कि हमारा जो देश है वह विश्व की प्राचीनतम सभ्यता में एक है, क्योंकि हमारे यहाँ सिंधु घाटी की सभ्यता थी। भले ही चीन, यूनान, मिस्र, मेसोपोटामिया, सुमेर और दजला फरात की नदियों पर सभ्यता का विकास हुआ हो, बेबीलोनिया की सभ्यता या मेसोपोटामिया या सुमेर की सभ्यता या चीन या यूनान, उसी के समकक्ष 1921 ईस्वी में जब सिंधु घाटी की खुदाई हुई थी, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की, तब हमें पता चला कि विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं से भी प्राचीन सभ्यता भारत में मौजूद है।
और वो पूर्णतः शहरी सभ्यता थी। इसके बारे में हम लोग आगे के कक्षाओं में पढ़ेंगे। तात्पर्य यह है कि इतिहास पढ़ने के बाद ही हम अपने भविष्य के भविष्य का निर्माण कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग अतीत के बारे में जानते हैं। इसलिए बच्चों, इतिहास का महत्व अत्यधिक है। अब हम लोग आगे देखें कि हमारी पुस्तकों में आगे क्या लिखा हुआ है। अब हम देखेंगे इतिहास का प्रकार। अभी मैंने आपको बताया कि जैसे एक छोटा सा उदाहरण लेकर चलते हैं, हम लोग चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ रहे हैं। मौर्य वंश का सबसे प्रतापी राजा था चंद्रगुप्त मौर्य, इसी के वंश में अशोक भी आए थे। तो अब चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जब हम पढ़ रहे होते हैं तो सबसे पहले इनका हम राजनीतिक इतिहास पढ़ेंगे, फिर इनका हम धार्मिक इतिहास पढ़ेंगे, फिर इनका हम सांस्कृतिक इतिहास पढ़ेंगे और फिर इनका हम आर्थिक इतिहास पढ़ेंगे। अर्थात राजा कैसे काम करता है, राजा की नीति क्या है, प्रजा कैसे रहती है, क्या टैक्स कितना वसूला जाता है, राजा जनता को क्या लाभ देती है, क्या सुविधा देती है, हम लोग इस कैटेगरी में राजतंत्र में पढ़ेंगे। यानी इतिहास का एक भाग होता है राजनीतिक इतिहास, दूसरा है धार्मिक इतिहास, यानी जिस काल के बारे में हम पढ़ रहे होते हैं, कोई शासन हो या कोई काल हो, उस समय वहाँ की धार्मिक स्थिति क्या थी, कौन सा धर्म था और उस धर्म में क्या-क्या होते थे, किस देवता की पूजा होती थी। क्योंकि इसी इतिहास के द्वारा पता चलता है कि जो हम शिव की पूजा करते हैं, लिंग और योनि की पूजा करते हैं, या हम भारत की सबसे प्राचीनतम सभ्यता सिंधु घाटी की सभ्यता से लिया गया है, क्योंकि वहाँ की खुदाई में हमें शिवलिंग प्राप्त हुआ है। फिर हम सांस्कृतिक जब इतिहास के बारे में जानेंगे तो इसमें हम लोग वहाँ का संस्कृति, वहाँ का धर्म, कला, साहित्य, ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे। अर्थात राजनीतिक, धार्मिक और सांस्कृतिक इतिहास अगर हम पढ़ लेते हैं तो राजा के कार्य, युद्ध, शासन, फिर इसमें रीति रिवाज सामाजिक जीवन में हम लोग देख सकते हैं। और फिर आता है आर्थिक। आर्थिक में आय, व्यय, उद्योग इत्यादि, कैसे राजा आमदनी कहाँ से, चूँकि शासन चलाने के लिए चाहिए तो यह कहाँ से आएगा, तो हम यहाँ से जानते हैं। अर्थात राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और फिर सामाजिक, इसको भी हम अगर ऐड कर लेते हैं तो यह आ जाएगा इसी में। क्योंकि धार्मिक और सांस्कृतिक कहीं कहीं पर एक ही इतिहास के अंदर हम लोग मान कर चलते हैं। तो इस तरह हम लोग इतिहास को या किसी कालखंड को या किसी साम्राज्य को या किसी शासक के शासनकाल को इतने भागों में बांटकर अलग-अलग पढ़ने से हमें समझ भी अच्छी आती है और फिर उसके बारे में विस्तृत अध्ययन हम कर पाते हैं। बच्चों, एक चीज़ मैं और आपको बताऊं आगे देखें हम लोग और क्या हो सकता है कि इसके चलते अभी मैंने आपको बताया कि जब लिपि का विकास हुआ था, जिस जब लिपि का विकास हो गया था, इसके बाद जो भी इतिहास आया, लिखा गया या जो भी कहानियाँ आती हैं, इसको हम लोग ऐतिहासिक काल कहते हैं। और जब लिपि का विकास नहीं हुआ था, उसके पहले के इतिहास को हम लोग प्री हिस्टोरिक एज, इसको कहते हैं अंग्रेजी में हिस्टोरिक एज, ऐतिहासिक काल, और उसके पहले को हम लोग कहते हैं प्राग ऐतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक एज। अब सवाल यह उठता है कि जब लिपि का विकास हो गया तो इतिहास लिखा जाने लगा, राजा के बारे में, मंत्री के बारे में, कर व्यवस्था के बारे में, धर्म के बारे में, सामाजिक जीवन के बारे में, सांस्कृतिक और आर्थिक जीवन के बारे में, हर चीज़ लिखा हुआ है, लिपिबद्ध है। लेकिन जब लिखा हुआ नहीं है, लिपि ही नहीं है, तो फिर इसका इतिहास हमको कैसे पता चलेगा? और हमको रेंके और विभूर ने कहा है कि वैज्ञानिक इतिहास होना चाहिए, यानी हमको प्रमाण होना चाहिए। हेरोडोटस ने भी कहा है कि कथात्मक हो लेकिन प्रमाण के साथ हो। आप अगर कोई कहानी पढ़ते हैं पुस्तक में, चंदा मामा में या फिर बालक में या किसी अखबार में, कोई पत्रिका में पढ़ते हैं कहानी, वह कहानी है क्योंकि उसका प्रमाण नहीं है, वो इतिहास है। वो इतिहास नहीं है, वह सिर्फ कहानी है। अगर वह जो लिखा हुआ है, अगर उसका प्रमाण मौजूद है तो वह इतिहास है। तो इसका मतलब कि हमको लिपि के पहले का जो इतिहास है इसका प्रमाण होना जरूरी है। और यह प्रमाण हमको कहाँ से मिलता है? तो यह प्रमाण हमको मिलता है खुदाई से। कुछ अवशेष है जो ज़मीन के नीचे दबे हुए हैं, जब खुदाई करते हैं वहाँ से प्राप्त होता है। हमें मिलता है उस काल के सिक्कों से, हमें मिलता है उस काल के अभिलेख से। अब ये जो खुदाई से जो सामान प्राप्त होते हैं, अब एक उदाहरण मैं देता हूँ, सिंधु घाटी की सभ्यता। सिंधु घाटी की सभ्यता का खुदाई से बहुत सामान प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो में, हड़प्पा में, कालीबंगल में, लोथल में, कई जगह मिला है, जो आजकल पाकिस्तान में चला गया है। सिंध और पाकिस्तान में वो क्षेत्र है। लेकिन वहाँ की जो लिपि है उसको आज तक कोई पढ़ नहीं पाया है। तो वहाँ से जो खिलौना मिला, वहाँ से जो शिव की मूर्ति मिली, वहाँ से जो नटराज की जैसी एक नर्तकी की मूर्ति मिली, वहाँ से जो श्रृंगार का सामान मिला, वहाँ से जो कंघी मिला, अब उसका काल का निर्धारण हमको करना होगा कि वह कब का है। क्या वह पचास साल पहले ज़मीन के नीचे दबा हुआ था, तो यह जो काल निर्धारण होता है, जो ज़मीन के नीचे से खुदाई से कोई सामान प्राप्त होता है, उस पद्धति को हम लोग कार्बन चौदह पद्धति कहते हैं। कार्बन चौदह पद्धति, यह रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होता है। यह जब व्यक्ति या जो पदार्थ होता है यह अवशोषित करते रहता है कार्बन चौदह, और जब उस वो खत्म हो जाता है, उसकी समाप्त हो जाता है, तो फिर उससे वह कार्बन चौदह धीरे धीरे निकलना शुरू होता है। अब एक छोटा सा हम उदाहरण देते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक लकड़ी का सामान हमको प्राप्त हुआ, अब इसको हमको पता लगाना है कि कितने सौ साल पुराना है। तो अब वैज्ञानिक के प्रयोगशाला में यह पता है कि लकड़ी में कार्बन चौदह कितना होना चाहिए, तो मान लेते हैं इसमें कार्बन चौदह, हम मान लेते हैं सिर्फ, यह कोई प्रमाणिक मैं चीज़ नहीं बता रहा हूँ, समझाने के लिए बता रहा हूँ। कार्बन चौदह, इस लकड़ी में कार्बन चौदह होना चाहिए था सौ, और वैज्ञानिक को यह भी पता है कि इसका एक कार्बन चौदह बीस साल में ख़त्म होता है, और उसको उसके अंदर जब पता लगा तो कार्बन चौदह मिला चालीस, यानी उसमें से साठ कार्बन चौदह नहीं है, ख़त्म हो चुका है। और एक को ख़त्म होने में बीस साल लगा तो साठ को ख़त्म होने में बीस गुना साठ यानी बारह सौ साल लगा। अर्थात वह लकड़ी का जो सामान है वह कार्बन चौदह पद्धति के अनुसार बारह सौ साल बारह सौ साल पुराना है, क्योंकि उसमें कार्बन चौदह की मात्रा उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। इसी प्रकार हड्डी का, बाल का, जो भी सामान हमको खुदाई से प्राप्त होता है, जीवाश्म का, वह हम लोग कार्बन चौदह पद्धति से पता लगाते हैं। तो बच्चों, इस प्रकार हम लोगों ने समझा कि ऐतिहासिक काल और प्राग ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं। अब हम लोग थोड़ा आगे देखें कि और हमारी पुस्तक में आगे क्या लिखा हुआ है। बच्चों, अब हम इतिहास के महत्व को जानने के पहले एक जो महत्वपूर्ण चीज़ है वह मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। वह है कि जब हम इतिहास का पुस्तक पढ़ते हैं तो हमको ईस्वी के बारे में थोड़ी थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। कहीं पर ईस्वी लिखा होता है, कहीं पर ईसा पूर्व लिखा होता है, कहीं पर एडी लिखा होगा और कहीं पर बीसी लिखा होगा। आखिर ईस्वी और ईसा पूर्व क्या है, पहले इसको थोड़ा हम समझ लें और तब हम लोग इतिहास के महत्व को जानेंगे। इतिहास को पढ़ने के लिए कहीं तो एक स्थान निक्स फिक्स करना होगा कि इस यहाँ से हम इतिहास शुरू कर रहे हैं, इसके पहले का इतिहास यह इतिहास है, इसके इसके बाद का इतिहास यह है। काल का निर्धारण होना चाहिए। अब जैसे हम कहीं जाते हैं सड़क पर तो लिखा रहता है कि दिल्ली 50 किलोमीटर, यानी दिल्ली वहाँ से 50 किलोमीटर है, तो कहीं तो कहीं से तो दिल्ली जीरो किलोमीटर हुआ होगा जहाँ से उसको 50 दूरी नापी जा रही है। इसी तरह समय, अब हुआ क्या कि जब विदेशों के वैज्ञानिकों ने और इतिहासकारों ने, विद्वानों ने, इन लोगों ने ईसा मसीह के जन्म को जीरो मान लिया कि जो ईसा मसीह का जो जन्म हुआ था, ये लोग ईसा मसीह के समर्थक थे, पूजते हैं, आज भी ईसाई धर्म बहुत आगे है। तो इन लोगों ने कहा कि ईसा मसीह का जो जन्म था अगर उसको हम जीरो मान लें तो इसके बाद जो काल आएगा उसे हम ईस्वी कहेंगे, यानी ईसा मसीह के जन्म के बाद के समय को ईस्वी कहा गया और ईसा मसीह के पहले के समय को हम लोग कहा गया ईसा पूर्व। नाम से ही स्पष्ट है, ईसा के पहले। अंग्रेजी में कहें अगर ये क्राइस्ट है तो बिफोर क्राइस्ट, और इसको एडी कहा जाता है। अब इसको थोड़ा और समझने का प्रयास कीजिए। अगर ईसा मसीह का जन्म को हम जीरो मानते हैं तो जब ईसा मसीह पाँच साल के हुए होंगे, यानी पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, पाँच साल, इसको हम लोग कहेंगे पाँच ईस्वी। ईसा मसीह के जन्म के सौ साल के बाद को हम लोग कहेंगे, यहाँ पर अगर सौ आता है तो सौ ईस्वी। और ईसा मसीह के दो हज़ार चौबीस साल के बाद को हम लोग कहेंगे दो हज़ार चौबीस ईस्वी, अर्थात आज से 2024 साल पहले ईसा मसीह का जन्म हुआ था। इसी तरह यह बढ़ता जाएगा। अगले साल इसको हम लोग 2025 कहेंगे, उसके अगले साल 2026 कहेंगे, यानी यह प्लस होता चला जा रहा है, प्लस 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 प्लस, हर साल एक जुटता है, प्लस वन। अब ये तो ईस्वी में कहीं कंफ्यूजन नहीं है। अगर मान लीजिए हम आपसे पूछते हैं कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ और 15 साल के बाद भारत पर चीन का आक्रमण हुआ, तो कब हुआ? तो आप सीधा सा जवाब है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद एक साल बीतेगा तो उन्नीस सौ अड़तालीस आएगा, दो साल बीतेगा तो उनचास आएगा, प्लस करते गए, और पंद्रह साल बीतेगा यानी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में चीन का युद्ध हुआ। इसी तरह हम अपनी आयु भी गिनते हैं कि हम इतने साल का जन्म लिए और हर एक साल के बाद साल बढ़ता गया तो उस उसको उसमें से हम उसको घटा देते हैं तो हमारा आयु निकल गया।
तो ईस्वी में कहीं कंफ्यूजन नहीं है। अब जो कंफ्यूजन वाली बात है या जो संशय वाली बात है वह ईसा पूर्व में है। इसको आप लोग अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि अगर इतिहास पढ़ना है, इतिहास का विद्वान बनना है, तो इस इस विचारधारा को, इस कंसेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, ईसा मसीह के जन्म के एक साल बाद को हम लोग एक ईस्वी कहते हैं, दो साल बाद को हम लोग दो ईस्वी कहते हैं। उसी तरह जब हम पीछे जाएंगे, ईसा मसीह के जन्म के एक साल पहले को हम लोग एक ईसा पूर्व कहेंगे, ईसा मसीह के दो साल पहले को हम लोग दो ईसा पूर्व कहेंगे, ईसा मसीह के सौ साल पहले को हम लोग सौ ईसा पूर्व कहेंगे। इधर बढ़ता गया, इधर पीछे की ओर जा रहा है। अब एक बात बताइए कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म सौ ईसा पूर्व में हुआ, सौ ईसा पूर्व में उस व्यक्ति का जन्म होता है और वह व्यक्ति तीस साल तक जिंदा रहा, उसकी आयु कितनी है? तीस साल, तो उसकी मृत्यु कब होगी? अगर यह ईस्वी में होता कि किसी व्यक्ति का जन्म सौ साल में हुआ, तीस साल जिंदा रहा, सौ ईस्वी में हुआ, तीस साल जिंदा रहा, तो कब उसकी मृत्यु होगी? तो हम सीधा सीधी सौ पर तीस जोड़ देते, अर्थात एक सौ तीस ईस्वी में उसकी मृत्यु हुई। क्योंकि यह एक प्लस होता जा रहा है, उसी तरह तीस प्लस हो जाएगा। लेकिन ईसा पूर्व में हम इसको घटाते हैं। अगर व्यक्ति का जन्म सौ ईसा पूर्व में हुआ, अगर वह तीस साल तक जिंदा रहा, तो इसमें हम जोड़ेंगे नहीं बल्कि घटाएंगे, माइनस तीस बराबर सत्तर ईसा पूर्व। सौ ईसा पूर्व में जन्म हुआ, तीस साल थर्टी ईयर्स तक वह जिंदा रहा, तो उसको घटाकर सत्तर ईसा पूर्व करेंगे। यही कंसेप्ट यहाँ पर समझना जरूरी है। अर्थात ईसा पूर्व में बड़ा से छोटा की ओर आते हैं, क्योंकि हमको जीरो तक पहुंचना है। अगर सिंधु घाटी की सभ्यता सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व में, यहाँ पर अगर सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व में सभ्यता का विकास हुआ, और अगर वह पंद्रह सौ ईसा पूर्व में सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व में अगर सभ्यता का विकास हुआ और पंद्रह सौ ईसा पूर्व तक वह सभ्यता रही, तो इसका मतलब कि सत्ताईस सौ माइनस पंद्रह सौ बराबर बारह सौ पचास ईस्वी तक, ईयर तक, साल कहिए, साल तक वह सभ्यता रही। घटा कर निकालेंगे।
और यहाँ पर ईसा ईसा मसीह के बाद इसको जोड़कर निकालेंगे। तो इस चीज़ को बच्चों आप लोग अच्छे से समझ लीजिए और दो चार सवाल अपने से प्रैक्टिस करने का प्रयास कीजिए। अब जैसे एक दो हम सवाल और आपसे पूछते हैं। मान लीजिए किसी व्यक्ति का 130 ईसा पूर्व में सिंहासन पर बैठा, सिंहासन रूढ़ हुआ, राजा बना और वह 70 साल तक राजा रहा, 70 साल तक राजा रहा, तो वह कब तक राजा रहेगा? तो 130 पर बना, एक साल जब उसका बीतेगा राजा का तो 129 हो जाएगा, क्योंकि उसको जीरो तक जाना है। दो साल बीतेगा तो 128 हो जाएगा। उसी तरह 70 साल बीतेगा, यानी 130 में से 70 घटा देंगे, 60 ईसा पूर्व में वह गद्दी से हटा। यही इसका सवाल है और यही इसका जवाब है। तो ईसा पूर्व में माइनस करेंगे और ईस्वी जब होगा तो उसमें प्लस करेंगे। लेकिन जब हम जीरो पर पहुंच जाएंगे तो इसके आगे हर समय प्लस होगा। अब एक उदाहरण हम उसका भी देना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति का जन्म 30 ईसा पूर्व में हुआ और वह 80 साल तक जिंदा रहा, तो उसकी मृत्यु कब हुई होगी? 30 ईसा पूर्व में जन्म लिया, यानी 30 ईसा मसीह के 30 साल पहले, तो ईसा मसीह के जन्म तक आते आते 30 साल का हो गया होगा, माइनस कर दिए। अब या जब ईसा मसीह का जब जन्म हो गया, यानी जीरो पर जब वो पहुंच गया, उसके बाद वह और 50 साल जिंदा रहा, क्योंकि उसकी आयु कितनी है? 80 साल। तो इधर का काल को हम लोग प्लस करेंगे, यानी वह व्यक्ति 30 साल में जीरो पर पहुंचा और उसके बाद का जो 50 साल बच रहा है वह उसने ईस्वी में बिताया, ईसा मसीह के बाद बिताया, यानी वह 50 ईस्वी में उसकी मृत्यु होती है। इस तरह हम लोग काल का निर्धारण करते हैं और फिर हम लोग समझ पाते हैं कि यह इतिहास कितना पुराना है। ईसा पूर्व है यानी और पुराना, और हम लोगों का जो है प्राक ऐतिहासिक, प्राग ऐतिहासिक जिसको हम कह सकते हैं, उसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं। इसको अगर संधि विच्छेद करें तो प्राग प्लस प्राग प्लस ऐतिहासिक, अंग्रेजी में लिखें तो प्री प्लस हिस्टोरिक।
प्राक यानी पहले, और उसी को यहाँ पर अगर देखा जाए तो प्राक ऐतिहासिक जोड़कर संधि जब होता है तो प्राग ऐतिहासिक कहलाता है। तो यह जो जब से लिपि का विकास हुआ ऐतिहासिक काल हुआ, लिपि के पहले प्राग ऐतिहासिक काल हुआ। ईस्वी क्या है, ईसा ईसा पूर्व क्या है, यह हम लोगों ने समझा। इतिहास कितने प्रकार का हो सकता है, सांस्कृतिक, आर्थिक, धार्मिक और सामाजिक, राजनीतिक, यह हम लोगों ने समझा। और फिर इतिहास का, इतिहास की परिभाषा क्या है, इसको हम लोगों ने जाना। अब बच्चों, अब हम लोग आगे समझेंगे कि इतिहास का महत्व क्या है और आपके पुस्तकों में इसकी क्या व्याख्या की गई है। धन्यवाद।